नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। और आज हम लोग एक स्पेशल डिमांड पे वीडियो बना रहे हैं। एक वीडियो इससे पहले हम लोगों ने बनाई थी, एक सब्सक्राइबर ने कमेंट किया था, तो आज हम दूसरा वीडियो बनाने वाले हैं दूसरे सब्सक्राइबर के लिए। उन्होंने कमेंट किया है कि जॉन डियर तीस छत्तीस E N versus John Deere इक्यावन जीरो पाँच फोर व्हील ड्राइव कौन सा लेना चाहिए। तो चलिए इस वीडियो को हम लोग देख लेते हैं कि कौन सा लेना चाहिए। तो एक चीज़ हम आपको बता दें, जॉन डियर का जो तीस छत्तीस ई एन है ये एक मिनी ट्रैक्टर है और जॉन डियर का इक्यावन जीरो पाँच फोर व्हील ड्राइव ये एक नॉर्मल ट्रैक्टर है। तो अगर आप दोनों में कंफ्यूज हैं, अगर आपको छोटा ट्रैक्टर लेना है तब तो आप जा सकते हैं तीस छत्तीस ई एन की तरफ, लेकिन अगर आपको सभी काम के लिए ट्रैक्टर लेना है तो आपको मेरे हिसाब से इक्यावन जीरो पाँच की तरफ जाना चाहिए। हालांकि चलिए देख लेते हैं इन दोनों के फीचर्स और स्पेसिफिकेशंस की क्या क्या किस में मिल जाता है। अगर आप लोगों के पास बागवानी के काम नहीं है तो आप लोग तीस छत्तीस ई एन को ना लेकर इक्यावन जीरो पाँच ले सकते हैं, क्योंकि ये हर काम को कर सकता है और इसमें ज़्यादा पावर भी आपको मिल जाएगी तीस छत्तीस के मुकाबले। लेकिन अगर आपको मिनी ट्रैक्टर चाहिए, छोटा जगह है, छोटे जगह में काम करना है, तो आपको तीस छत्तीस ई एन लेने में फ़ायदा है। तो चलिए दोनों का कंपेरिजन कर लेते हैं थोड़ा सा। तो सबसे पहले अगर हम लोग इंजन की बात करें तो दोनों ट्रैक्टरों में तीन सिलेंडर का इंजन मिल जाता है। वहीं तीस छत्तीस में पैंतीस एच पी का इंजन मिल जाता है और इक्यावन जीरो पाँच में चालीस एच पी का इंजन मिल जाता है। तो यहाँ पे जो इक्यावन जीरो पाँच है उसमें आपको फ़ायदा मिल रहा है। हालांकि इसके लिए आपको एक्स्ट्रा प्राइस भी पे करना पड़ेगा, क्योंकि ये एक बड़ा ट्रैक्टर है और ये तीस छत्तीस एक छोटा मिनी ट्रैक्टर में आता है। तीस छत्तीस ई एन यानी मिनी ट्रैक्टर का जो इंजन रेटेड आरपीएम है वो अट्ठाईस सौ आरपीएम है और वही इक्यावन जीरो पाँच का इक्कीस सौ आरपीएम है। तो अगर इंजन कैपेसिटी की बात करें तो जॉन डियर का जो तीस छत्तीस ई एन है इसमें पंद्रह सौ सीसी का इंजन मिल जाता है। वहीं अगर इक्यावन जीरो पाँच की बात करें तो इसमें उनतीस सौ सीसी का इंजन मिल जाता है। अगर कूलिंग सिस्टम की बात करें तो दोनों ही ट्रैक्टर में कूलेंट कूल्ड कूलिंग सिस्टम मिल जाता है। और एयर फिल्टर की बात करें तो दोनों ही ट्रैक्टरों में ड्राई टाइप डुअल एलिमेंट का एयर फिल्टर मिल जाता है, यानी कि डबल प्रोटेक्शन के साथ, यानी टू स्टेज में इसकी क्लीनिंग होती है एयर की। वहीं अगर पीटीओ एचपी की बात की जाए तो तीस छत्तीस ई एन में आपको तीस एचपी की पीटीओ पावर मिल जाती है। वहीं इक्यावन जीरो पाँच में आपको चौंतीस पॉइंट चार एचपी की पीटीओ पावर मिल जाती है। तो यहाँ भी चौवन जीरो पाँच आगे हो जाता है तीस छत्तीस ई एन से। तो चलिए बात करते हैं ट्रांसमिशन की, और ये काफ़ी महत्वपूर्ण चीज़ है किसी भी ट्रैक्टर या फिर किसी मशीन के लिए। तो इसका ट्रांसमिशन की बात कर लेते हैं तो इसमें F N R sync reverse यानी कॉलर रिवर्स का इसमें ऑप्शन आपको मिल जाता है। वहीं अगर चौवन जीरो पाँच की बात करें तो इसमें कॉलर शिफ्ट मिल जाता है, इसमें आपको शटल गियर नहीं मिलेगा। वहीं तीस छत्तीस में आपको शटल गियर मिल रहा था। चलिए इसके क्लच की बात कर लेते हैं तो जो तीस छत्तीस ई एन है ये सिंगल क्लच में आता है। वहीं अगर चौवन जीरो पाँच की बात करें तो ये इसमें सिंगल और डबल क्लच दोनों का ऑप्शन है, जो भी आप लेना चाहें आप लोग ले सकते हैं। गियर बॉक्स की बात कर लेते हैं तो तीस छत्तीस ई एन में आपको आठ फॉरवर्ड के साथ साथ आठ रिवर्स गियर मिल जाता है। जैसा कि आप लोगों को पता है, इसमें शटल शिफ्ट आता है तो जितना गियर आगे के लिए होता है उतना ही गियर आप लोग पीछे भी जा सकते हैं इसमें। वहीं अगर चौवन जीरो पाँच की बात करें तो इसमें आठ फॉरवर्ड और चार रिवर्स गियर मिल जाते हैं, यानी आठ गियर आगे के और चार गियर पीछे जाने के। बैटरी की बात कर लेते हैं तो तीस छत्तीस ई एन में आपको 12 वोल्ट 55 एम्पियर की बैटरी मिल जाती है। वहीं चौवन जीरो पाँच में 12 वोल्ट 75 एम्पियर की बैटरी मिल जाती है। अल्टरनेटर की बात करें तो जॉन डियर का तीस छत्तीस ई एन में आपको 12 वोल्ट 50 एम्पियर का अल्टरनेटर मिल जाता है। वहीं इक्यावन जीरो पाँच में आप लोगों को 12 वोल्ट 55 एम्पियर का अल्टरनेटर मिल जाता है। वहीं अगर फॉरवर्ड की स्पीड वहीं अगर फॉरवर्ड की मिनिमम और मैक्सिमम स्पीड की बात करें तो जॉन डियर का तीस छत्तीस ई एन में आपको एक पॉइंट छः किलोमीटर से लेकर के उन्नीस पॉइंट सात किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड मिल जाती है। वहीं इक्यावन जीरो पाँच में अगर फॉरवर्ड की स्पीड की बात करें तो इसमें दो पॉइंट चौरासी से लेकर के इकतीस पॉइंट सत्तर किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड मिल जाती है। वहीं अगर रिवर्स की बात करें तो एक पॉइंट छः किलोमीटर प्रति घंटा से लेकर के उन्नीस पॉइंट सात किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड मिल जाती है जॉन डियर के तीस छत्तीस ई एन में। और अगर जॉन डियर के इक्यावन जीरो पाँच की अगर बात करें तो इसमें तीन पॉइंट चौहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा से लेकर के तेरह पॉइंट बावन किलोमीटर प्रति घंटा की रिवर्स स्पीड मिल जाती है इसमें। ब्रेक्स की बात करें तो दोनों ही ट्रैक्टरों में ऑयल इमर्ज ब्रेक मिल जाते हैं। ब्रेक्स की अगर बात करें तो दोनों ही ट्रैक्टरों में ऑयल इमर्ज डिस्क ब्रेक मिल जाते हैं, जो कि काफी अच्छा है ब्रेकिंग के हिसाब से। वहीं अगर स्टीयरिंग की बात करें तो दोनों ही ट्रैक्टरों में पावर स्टीयरिंग मिल जाती है। तो चलिए अब बात कर लेते हैं पीटीओ की, power take off. John Deere के तीस छत्तीस ई एन के पीटीओ की अगर टाइप की बात करें तो इसमें इंडिपेंडेंट सिक्स स्प्लाइंस मिल जाता है। वहीं जॉन डियर के इक्यावन जीरो पाँच में भी सेम यही मिल जाता है, इंडिपेंडेंट सिक्स स्प्लाइन। वहीं जॉन डियर के तीस छत्तीस ई एन के पीटीओ आरपीएम की बात करें तो 540 आरपीएम आपको 2490 इंजन रेटेड आरपीएम पे मिल जाएगा। जॉन डियर के तीस छत्तीस ई एन के अगर आरपीएम की बात करें पीटीओ आरपीएम की तो इसमें 540 आरपीएम आपको 2490 इंजन रेटेड आरपीएम पे मिल जाएगा। वहीं अगर जॉन डियर के इक्यावन जीरो पाँच की बात करें तो इसमें 540 आरपीएम पीटीओ के मिल जाएंगे 2100 इंजन रेटेड आरपीएम पे। तो चलिए इसके फ्यूल टैंक के बारे में बात कर लेते हैं। तो जॉन डियर के तीस छत्तीस ई एन जैसा कि आप लोग जानते हैं ये एक मिनी ट्रैक्टर है, तो इसकी जो फ्यूल टैंक कैपेसिटी होगी ये भी कम होगी। तो इसमें आपको बत्तीस लीटर का फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिल जाता है। वहीं अगर चौवन जीरो पाँच की बात करें तो इसमें साठ लीटर का फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिल जाता है आप लोगों को। तो डायमेंशन की बात कर लेते हैं इस ट्रैक्टर के। तो टोटल वेट की अगर बात करें तो तीस छत्तीस एक मिनी ट्रैक्टर है तो इसका वेट है वो भी कम होगा। तो इसका जो टोटल वेट है वो एक हज़ार सत्तर के जी का है जॉन डियर के तीस छत्तीस ई एन का। और इक्यावन जीरो पाँच की अगर बात करें तो ये इसमें अट्ठारह सौ दस के जी का इसमें आपको वेट मिल जाता है टोटल वेट। व्हील बेस की बात करें तो जॉन डियर के तीस छत्तीस ई एन का जो व्हील बेस है वो पंद्रह सौ चौहत्तर एम एम और इसका मिल जाता है चौवन जीरो पाँच का उन्नीस सौ सत्तर एम एम का। ओवरऑल लेंथ की बात करें तो पच्चीस सौ बीस एम एम मिल जाता है तीस छत्तीस ई एन का।
और चौंतीस सौ दस एम एम मिल जाता है इक्यावन जीरो पाँच का। तो इसमें आप लोग देख सकते हैं कि जो मिनी ट्रैक्टर है इसका कम है और ये ये एक बड़ा ट्रैक्टर है इसलिए इसका ये ज़्यादा है। ओवरऑल लेंथ या फिर व्हील बेस या टोटल वेट ये सारे इसमें ज़्यादा हैं जो इक्यावन जीरो पाँच में और तीस छत्तीस ई एन में कम है। तो ग्राउंड क्लियरेंस की बात कर लेते हैं तो ग्राउंड क्लियरेंस भी तीस छत्तीस का कम है चौवन जीरो पाँच से। अगर इसके टर्निंग रेडियस की बात करें तो टर्निंग रेडियस विथ ब्रेक अगर बात करें तो उन्नीस सौ नब्बे एम एम का मिल जाता है आप लोगों को जॉन डियर इक्यावन जीरो पाँच में और तेईस सौ एम एम का मिल जाता है जॉन डियर के तीस छत्तीस ई एन में। तो यहाँ पे जो टर्निंग रेडियस है वो मिनी ट्रैक्टर का कम है। तो अगर बागवानी उनके काम के लिए इसीलिए मिनी ट्रैक्टर ज़्यादा प्रेफर किया जाता है, क्योंकि इसकी एक तो हाइट कम होती है और इसका जो टर्निंग रेडियस है वो भी काफ़ी कम होता है। तो आइए देखते हैं आगे हाइड्रोलिक्स के बारे में थोड़ा सा। तो हाइड्रोलिक्स की अगर बात करें तो जॉन डियर का जो तीस छत्तीस ई एन मिनी ट्रैक्टर है इसमें नौ सौ दस के जी का मिल जाता है। वहीं आपको इक्यावन जीरो पाँच में सोलह सौ के जी का मिल जाता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा है मिनी ट्रैक्टर के हिसाब से। इसीलिए आपको इक्यावन जीरो पाँच की तरफ जाना ज़्यादा फायदेमंद हो सकता है। तो चलिए इसके थोड़ा टायर्स और व्हील्स के बारे में जान लेते हैं। तो दोनों ही ट्रैक्टर जैसा कि आप लोग जानते हैं कि फोर व्हील ड्राइव में ही है। तो फ्रंट टायर की बात करें अगर जॉन डियर के तीस छत्तीस ई एन की तो इसमें छः गुणे चौदह का मिल जाता है और अगर इक्यावन जीरो पाँच का फ्रंट टायर की बात करें तो इसमें आठ गुणे चौदह का मिल जाता है। वहीं अगर रियर टायर की बात करें यानी पिछले टायर की तो जॉन डियर के तीस छत्तीस ई एन का मिल जाता है आठ पॉइंट तीस गुणे चौबीस के और रियर टायर इक्यावन जीरो पाँच की अगर बात करें तो इसमें तेरह छः अट्ठाईस के मिल जाते हैं। बाकी अगर बात करें इसके वारंटी की तो कंपनी इन दोनों ट्रैक्टरों पे पाँच हज़ार घंटे या पाँच साल की वारंटी देती है। और अगर इसके प्राइस की बात करें तो तीस छत्तीस ई एन का प्राइस आठ लाख से लेकर के साढ़े आठ लाख तक वेरी करता रहता है। वहीं अगर इक्यावन जीरो पाँच की बात करें तो ये साढ़े आठ से लेकर के नौ तक वेरी करता रहता है, साढ़े आठ लाख से लेकर के नौ लाख तक वेरी करता रहता है। तो यही कुछ था इस ट्रैक्टर के बारे में। अगर इस ट्रैक्टर के बारे में अगर आपका कोई भी क्वेरी हो यानी क्वेश्चन हो तो आप लोग कमेंट करके हमें जरूर बता सकते हैं, कमेंट का रिप्लाई टाइम पे मिलेगा। तो यही कुछ रहा आज की इस वीडियो में। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं और मिलते हैं ऐसे ही किसी नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। और अगर आपका कोई भी टॉपिक हो तो आप कमेंट करके हमें बता सकते हैं, उस पर वीडियो बनाने की पूरी कोशिश की जाएगी। तो चलिए मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।